सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधि और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख ही रहे हैं, ये पेड़ जो है आज धतूरा का है और आज मैं आपको इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों ये देखिए, ये सबसे पहले तो मैं आपको इसका परिचय करा दूं, फिर उसके बारे में गुण और उपयोग के बारे में जानकारी दूंगा। ये धतूरा का पेड़ है। धतूरा जो है कई तरीके का आता है, लेकिन जो आज जो हम आपको दिखा रहे हैं ये सफ़ेद धतूरा है। इसको काले धतूरे के नाम से भी, ये जो इसमें काले धतूरा होता है उसमें इसमें ज़्यादा अंतर नहीं होता। उसकी जो है ये फूल जो है बैंगनी कलर के होते हैं, ये नीले जैसे सफ़ेद है उसमें अंदर बैंगनी से कलर का होता है फूल के अंदर, उस ये काला धतूरा होता है। आप ये देखिए, ये फूल है धतूरे का और ये पत्ते हैं, ये पत्ते हैं और ये जो आप देख रहे हैं ये है धतूरे का फल, जो कि पकने के बाद ये अपने आप से खिल जाता है और उसमें से जो बीज होते हैं वे निकल जाते हैं और धरती पर बिखर जाते हैं और यहीं फिर दोबारा से उग भी आते हैं अपने आप से ही। ये देखिए, ये कुछ फूल सूख चुके हैं। ये पेड़ जो है धतूरे का है, आपने इसकी पहचान कर ली होगी। पत्ते देखिए, ये लसोड़े जैसे होते हैं इसके। ये धतूरा लगा हुआ है, ये अभी छोटे हैं, जैसे ये बड़े होंगे तो ये जैसे पकेगा फल तो ये अपने आप से ही इसमें से निकल जाएंगे। ये इनके पत्ते की आप पहचान कर लीजिए पूरा। चलिए हम इसको बता दें किन किन नामों से जाने जाता है। मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं, आपको कोई भी अगर इसके बारे में प्रयोग करना है तो चिकित्सक की सलाह बगैर ना करें, क्योंकि ये बहुत ही जहरीला पौधा होता है और इसके इस्तेमाल से अगर आप अपने आप से इस्तेमाल करते हैं बिना किसी जानकारी के तो आपको ये नुकसान पहुंचा सकता है और ये जान का जोखिम भी बना सकता है। तो दोस्तों इस बात का आप बिल्कुल ख्याल रखिए। इस पौधे के बारे में कोई भी अगर आपको जानकारी नहीं है तो इसके कुछ भी जैसे पत्ते, फूल और इसके जो बीज या फल होता है, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल ना करें। और इस जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। इसका प्रयोग बिना वैद्यकीय निरीक्षण में नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए पहले हमें हम इसके बारे में बात बता, ये इसके जो नाम होते हैं मैं बता दूं किन किन नामों से हम इसको जानते हैं। धतूरा जो है हिंदी का शब्द है और संस्कृत में इसको धतूर और कनक के नाम से जानते हैं। मराठी में इसको धोतरा के नाम से जानते हैं और गुजराती में धंतूरे के नाम से जानते हैं। बंगाली में भी इसका धतूरा ही कहते हैं। तेलुगु में इसको उष्मत के नाम से जानते हैं। तमिल में उन्मत के नाम से जानते हैं और फ़ारसी में इसको तातूर के नाम से जानते हैं, अरबी में दातूर के नाम से जानते हैं और अंग्रेजी में थोरन एप्पल के नाम से इसको जाना जाता है। ये तो थे इसके नामों के बारे में। दोस्तों, धतूरा कई प्रकार का आता है, जो हमें जो सलभ सुलभ जो है उपलब्ध हो पाता है वह दो ही तरह का धतूरा होता है, एक काला धतूरा और एक होता है सफ़ेद धतूरा, जैसा कि आप इस वीडियो में देख भी रहे हैं। ये सफ़ेद धतूरा है। काला धतूरा भी सेम ऐसा ही होता है, लेकिन उसकी जो डंडियाँ होती हैं उन पर कुछ बैंगनी सा कलर होता है। आपने इसकी पहचान कर ही ली होगी। तो चलिए इसके गुणों के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, इसका जो प्रयोग है वो निरीक्षण, वैद्य के निरीक्षण में ही करना चाहिए। और इसके <clears throat> जो फल होते हैं, ये इसके जो फल होते हैं इसमें से जो बीज निकलते हैं वे प्रयोग होते हैं और इसके फूल पत्ते भी प्रयोग होते हैं, लेकिन अलग-अलग रोगों के हिसाब से। वैसे इसके अगर गुणों की बात करें तो ये जो है तासीर में गर्म होता है और ये इसके अगर ये हम फ़ायदे के बजाय अगर हम इसके नुकसान को गिनना चाहें तो वे ज़्यादा आपको मिलेंगे, क्योंकि इसके फ़ायदे इतने नहीं हैं जितने इसके ज़्यादा नुकसान हैं इस्तेमाल करने से। ये जो धतूरा है ये नशा तो करता ही है, इसके अलावा ये प्राणों का भी नाश करता है और इसके जो बीज होते हैं वे काफ़ी विषैले होते हैं और निर्धारित मात्रा से अगर हम इसको ज़्यादा सेवन करते हैं तो ये हमारे जो अंदर ऑर्गन होते हैं उन पर सूजन पैदा करता है और ये श्वास नली पर सूजन पैदा करके श्वास के जो श्वास लेने की प्रक्रिया है उसमें भी ये अवरोध उत्पन्न करता है, जिससे कि सांस लेने में कठिनाइयाँ होती है। और ये अमावस्या में तेज़ जलन पैदा करता है, मुंह के छाले, गले में और गले में जलन। इसके अलावा ये प्यास बहुत लगाता है, त्वचा सूख जाती है, आंखें और चेहरा जो है लाल हो जाता है। ये सभी जो हैं इसके दुष्प्रभाव हैं। अगर इसको हम अधिक मात्रा में या बिना किसी अनुभव के खाते हैं या किसी और तरीके से प्रयोग करते हैं, ये इसके सभी दुष्प्रभाव हैं। इसके दुष्प्रभाव ज़्यादा है और जो ऐसा नहीं है इसके फ़ायदे भी हैं, लेकिन इसको अगर सही तरीके से प्रयोग नहीं किया तो इसके दुष्प्रभाव ज़्यादा मिलते हैं, ये देखा गया है। और इसके अलावा ये नाड़ी को कमज़ोर कर देता है और इसकी अगर इसको ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि लो-, कुछ लोगों को धतूरा खाने की आदत भी होती है, अगर इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो ये नाड़ी की गति को धीमी करके ये मृत्यु तक भी कर सकता है। तो ये तो थे इसके, इनके इसके नुकसान। और चलिए इसके फ़ायदों के बारे में भी जान लेते हैं। इसके अगर सभी ये गुणों के बारे में बात करी जाए तो ये सभी जातियों का जो ये पौधे, ये धतूरे होते हैं, ये सब लगभग सेम एक से ही होते हैं, लेकिन फिर भी जो काला धतूरा होता है उसके गुण ज़्यादा माने जाते हैं ayurved में। और ये जो धतूरा होता है ये उष्णवीर्य होता है और गुरु रुक्ष होता है, कटु रस में युक्त होता है और ये श्वास रोगों में लाभ करता है। इसके अलावा ये दमा के रोगों में भी दिया जाता है। मैं एक बार फिर से बता दूं, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये प्रयोग जो है नुस्खे वैद्य के निरीक्षण में ही करने होते हैं, ये अपने आप से आप कतई प्रयोग ना करें। और इसके अलावा ये वेदना को ख़त्म करता है, दर्द नाशक होता है और ये औषधियों में नुस्खों में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा इसके जो बीज होते हैं वह बहुत ही कामोत्तेजक होते हैं और ये वीर्य को स्तंभन करने के लिए भी प्रयोग किए जाते हैं। लेकिन ये जो बीज होते हैं ये शुद्ध करके ही खाया जाता है। शुद्ध कैसे किया जाता है ये मैं आपको अगली आने वाली वीडियो में, जो आगे वीडियो आएंगी उनमें मैं आपको बताऊंगा कि धतूरे के बीज को शुद्ध कैसे किया जाता है। अगर इसकी तुलना हम किसी बीजों से करना चाहें तो वो भांग के बीजों से की जा सकती है। इसके अलावा अगर हम जो इसके जो शुद्ध बीज होते हैं उनकी अगर मात्रा की बात करें तो उसकी जो मात्रा होती है वो पैंसठ एम जी से एक सौ पच्चीस एम जी तक होती है और ये आयु और रोग के अनुसार होती है। आप इस बात का ध्यान रखिए, आप अपने आप से कोई भी मात्रा इसकी ना खाएं।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी ये भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा YouTube channel Health Touch subscribe नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही और भी जानकारी भरी वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।